हेलो दोस्तों, वेलकम तो ओर चैनल, हाई एन, इट्स अबाउट नेट, आज हम बात करने वाले, टाइमस ओफ इंडिया ने जो डेटा दिया है, डिफरेंट स्टेट के लिए, जैसे कि 700 के, एबाउट कितने है, 650 से 699 कितने है, वैसे डिफरेंट डिफरेंट जो डेटा पब इन एद गिए है, जिसमें, डिफरेंट स्टेट के स्टूडेंट ने कैसी पर्फोमेंस करी है, वो इसमें दिखाया गए ह। तो हम दो डेट का, fakट चेक करेंगे, एक है कैरला और एक है पंजाब, क्योंकि केराला और पंजाब ने, अपनी मेरिट लिश्ट डिलेर कर दिये तो पहले हम पंजाब की बात करेंगे, यह देख सकते हैं, एक डेटा टाइमस अफ इंडिया ने रिलीस करा है, और एक जो पंजाब स्टेट ने मेरिट लिस्ट डिकलेर करी है, अपनी साइट पे बाबा फरीद कोट यूनिवर्सिटी अफ हेल्थ साइन्स, तो इसको एकोडि से 699, according to Times of India 112 स्टुदेंट है, ओफिसल मेरिट लिस्ट के अकोडिंग 93 है, 600 से 649, according to Times of India 238 है, लकिन मेरिट लिस्ट के अनुसार 292, 550 से 599, according to Times of India 342 है, लेकिन मेरिट लिस्ट के अकोडिंग 457, 157 तो जैसा कि आप देख सकते हैं टाइम्स ओफ इंडिया और मेरेट लिस्ट में 148 स्टुडेंट का डिफ्रेंस आ रहा है टाइम्स ओफ इंडिया के एकोडिंग 550 या उससे अबव 697 है लेकिन जो मेरेट लिस्ट डिक्लेर करिए उसमें 845 है तो इससे पता चल रहा है कि टा का डिफ्रेंस आ रहा है चलिए दोस्तों तो आगे चलते हैं अब हम दूसरे स्टेट का फैक्ट चेक करते हैं जो कि है केरेला यह आपके सामने डेटा है जो बता रहा है टाइम्स ओफ इंडिया के एकोडिंग कितने स्टुडेंट है और ओफिशल मेरेट लिस्ट जो कि केर अब हम दूसरे स्टेट गवर्नमेंट ने रिलीज करा है टाइम्स ओफ इंडिया के एकोडिंग 700 और अबाव 18 स्टुडेंट है लेकिन जो ओफिशल मेरेट लिस्ट डिक्लियर करिये उसमें 19 है वैसे ही 650 से 699 टाइम्स ओफ इंडिया के एकोडिंग 742 है लेकिन मेरेट लि लिस्ट के अनुसर 1,112 है ऐसे 550 से 599 टाइम्स ओफ इंडिया के एकोडिंग 1659 स्टुडेंट है और अफिशल मेरेट लिस्ट के अनुसर 2145 स्टुडेंट है तो जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों टाइम्स ओफ इंडिया के एकोडिंग 550 और 550 के अबाव 3389 है लेकिन जो official merit list declare करी है केरेला government ने उसके according 3586 student है तो total 197 student का difference आ रहे है जो के official merit list में ज्यादा है times of India की respect में तो पंजाब के जैसे ही केरेला में भी times of India का data totally correct तो नहीं है पर almost correct के सकते हैं because इतने 3586 student में only 197 student का difference आ रहा है I hope दोस्तो मैं कुछ data के according आपको information दे पाया हूँ thank you दोस्तो अगली वीडियो में मिलते हैं